हैं नतीजों की और खबरों वाले शेयर्स की। हमारे साथ शरद जुड़ चुके हैं पूरा अपडेट लेकर। शरद गुड मॉर्निंग, बताइए।
गुड मॉर्निंग पूजा। तो सबसे पहले asian paints फोकस में रहेगा। यहाँ पे लार्जली कमज़ोर नतीजे देखने मिले हैं। जो भारत के <clears throat> डेकोरेटिव बिजनेस है वहाँ पे वॉल्यूम ग्रोथ लगभग सात परसेंट का ही सिर्फ ग्रोथ आया और कंपनी ने अपने कॉन कॉल में भी कहा कि महंगाई के कारण और भी प्राइस हाइक्स वो ले सकते हैं। ऑफकोर्स इलेक्शंस और हीट वेव के कारण जो है ओवरऑल इंडस्ट्री जो है पेंट इंडस्ट्री का इम्पैक्ट भी देखने मिला और asian paints ने जो उनके नंबर्स में भी दिख गई। एल टी माइंट्री के नतीजे जो है स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स आए हैं सीक्वेंशियली अगर हम कंपेयर करें, और ऑलमोस्ट जो सीसी रेवेन्यू ग्रोथ है वो 2.6 परसेंट का आया है, हमारा पोल दो परसेंट का था। वही जस्ट डायल की बात करें, प्लेटफॉर्म बिजनेस है, ईयर ऑन ईयर बेसिस के आंकड़ों के देखें तो स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स आए हैं, नेट प्रॉफिट में 22 परसेंट का उछाल। एल्कॉन इंजीनियरिंग स्टॉक में बहुत तेज़ी देखने मिली, पर नतीजे थोड़े मिक्स सेट ऑफ नंबर्स आए तो स्टॉक में आज करेक्शन आ सकता है। वही aditya birla money की बात करें तो across parameter strong set of numbers आए हैं। स्मॉल कैप स्पेस में जो है ऑफकोर्स एग्रोटेक फूड्स के बारे में बात करें तो यहाँ पे कमज़ोर नतीजे देखने मिले हैं और l&t finance के interestingly strong set of numbers आए और all time high quarterly numbers आए हैं। स्मॉल कैप स्पेस में ई टू ई नेटवर्क्स और रत्नावीर प्रेसिजन जैसे stocks में भी जो है अच्छी मोमेंटम देखने मिली और उनके क्यू वन नंबर्स भी स्ट्रॉन्ग आए हैं। तो ये आपके ऑपरेशनल अपडेट्स के भी बारे में बता देता हूँ, जैसे कि अदानी ग्रीन एनर्जी यहाँ पे स्ट्रॉन्ग आया है और कोल्टे पाटिल डेवलपर्स की बात करें तो यहाँ पे largely mix set of numbers आए हैं।
हम्म ठीक है, तो ये है क्वार्टरली अपडेट और अर्निंग्स। इसके अलावा शरद बाकी खबरों वाले शेयर्स आज कौन कौन से फोकस में रहेंगे?
जी बिल्कुल, बाकी जो शेयर्स फोकस में रहेंगे वो इंक्लूड करते हैं जी, यहाँ पे लगभग 2000 करोड़ जो है तीन इन्वेस्टर्स से उठाए हैं उन्हें एफ सी सी बी से, जो आपका कन्वर्टेबल बॉन्ड्स होते हैं, इस इसमें रेजोनेंस अपॉर्चुनिटीज़ फंड्स, एबुसु ग्लोबल फंड्स और सेंट जॉन्स वुड फंड है, एक टाइप से एफ आईज हैं। Bajaj electricals की बात करें तो उनके M D C O Anuj Poddar ने रेजिग्नेशन दे दी है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग और टर्न अराउंड के लिए जाने जाते हैं और उनके जो टेन्योर के समय कंपनी जो है full time cash flow positive रही है। Tata Power जो है बीस हज़ार करोड़ की कैपेक्स करेंगे वित्त साल 2025 में। वही टेक्नो इलेक्ट्रिक की बात करूं तो 1250 करोड़ का क्यूआईपी इशू खुल गया है, जो प्राइस है 1435 टू 1450 का है। ONGC के लिए पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो, उनका जो है प्रोडक्शन स्टार्ट होगा कोल बेड के जो मीथेन के ब्लॉक हैं बोकारो में, जहाँ पे इनका जो सेगमेंट है लगभग 70 परसेंट से ज़्यादा इनका बढ़ जाएगा प्रोडक्शन वित्त साल 2025 के एंड में। वही केईसी इंटरनेशनल को 1100 करोड़ का ट्रांसमिशन डिस्ट्रीब्यूशन का ऑर्डर्स आया है। आयशर मोटर्स आज फोकस में रहेगा क्योंकि उन्होंने रॉयल एनफील्ड गोरिल्ला 450 की मोटरसाइकिल को लॉन्च कर दी है। अब बुकिंग स्टार्ट होगा आज से और इसका जो प्राइसिंग है two lakh thirty nine thousand rupees से स्टार्ट होने वाला है। टीवीएस मोटर 200 मिलियन यूरो इन्वेस्ट करेंगे नॉर्टन मोटरसाइकिल के साथ। और वही नज़ारा टेक की बात करें तो नेगेटिव न्यूज़ फ्लो आ रहा है, उनको जीएसटी नोटिस 1120 करोड़ का आ गया, ये आंकड़ा बड़ा है।
zydus life science licensing agreement किया है टाकेडा के साथ, जहां पे अल्सर ट्रीटमेंट की जो दवाई है भारत में मार्केट करेंगे वो। और ग्लेनमार्क फार्मा की बात करें तो उनको ए एन डी अप्रूवल आ गया है एपिलेप्सी की ट्रीटमेंट का। लास्ट में मैं बताऊंगा hindustan zinc और वेदांता के बारे में, जहां पे hindustan zinc ने एन सी एल टी अप्रूवल दे दिया कैपिटल रीऑर्गेनाइजेशन से। इससे नेट नेट ये इम्पैक्ट होगा कि जो जनरल रिजर्व है वो रिटेन्ड अर्निंग में आ जाएगा और hindustan zinc जो है एडिशनल डिविडेंड डिक्लेयर कर सकता है। तो hindustan zinc के शेयर होल्डर्स के लिए तो बढ़िया हो गया, डिविडेंड बढ़ेगा और वही उनके जो पेरेंट कंपनी है वेदांता, उनको भी जो है अच्छा ज़्यादा और डिविडेंड मिल सकता है और उसके कारण वो डेट रिपेमेंट भी कर सकते हैं। तो दोनों कंपनी के लिए पॉजिटिव न्यूज़ फ्लो है।
ठीक है, थैंक यू शरद आपका ये पूरा अपडेट देने के लिए। तो आज ढेर सारे नतीजे और stocks फोकस में रहेंगे खबरों के चलते। वो अभी शरद आपको पूरा एनालिसिस करके बता भी रहे थे, इस पर नजर रखिए।